दोस्तों, आज HAL की तरफ से एक डिसीजन ऐसा लिया गया है जिसकी वजह से हमारी सेना और हमारी वायुसेना को समय से पहले ही एक सौ छप्पन Prachand अटैक हेलीकॉप्टर मिल जाएंगे। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि HAL ने अभी बिना मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के कॉन्ट्रैक्ट को साइन करे Prachand अटैक हेलीकॉप्टर के लिए मटेरियल की खरीद को शुरू कर दिया है। HAL के चेयरमैन ने इस बात की कंफर्मेशन खुद दी है। HAL की तरफ से Prachand अटैक हेलीकॉप्टर के मटेरियल को पहले से ही खरीदने का फैसला इसलिए भी लिया गया है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल को इश्यू कर दिया है, जिसके बाद ही अब HAL एक सौ छप्पन Prachand अटैक हेलीकॉप्टर के लिए मटेरियल की खरीद को शुरू कर चुका है। इन एक सौ छप्पन Prachand अटैक हेलीकॉप्टर में से नब्बे Prachand अटैक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल हमारी सेना करने वाली है और छियासठ Prachand अटैक हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल हमारी वायुसेना करेगी। HAL ने Prachand अटैक हेलीकॉप्टर के मटेरियल को इसलिए पहले से खरीदना शुरू कर दिया है ताकि हमारी वायुसेना और हमारी सेना को एक सौ छप्पन Prachand अटैक हेलीकॉप्टर समय से पहले ही दे दिए जाएं। इस स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल HAL पहले भी कर चुका है, जब HAL ने लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन वाले Prachand अटैक हेलीकॉप्टर को बनाया था, उस समय HAL की तरफ से पहले ही मटेरियल को खरीद लिया गया था, जिसका फायदा यह हुआ था कि HAL ने लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन वाले Prachand अटैक हेलीकॉप्टर हमारी सेनाओं को समय से पहले ही डिलीवर कर दिए थे। और अब HAL एक सौ छप्पन Prachand अटैक हेलीकॉप्टर के साथ भी ऐसा ही कुछ करना चाहता है ताकि हमारी वायुसेना और हमारी सेनाओं की हेलीकॉप्टर की जरूरत को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके। साथ में एक अपडेट न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को लेकर भी आया है। दरअसल हाल ही में ही चाइना और Russia ने मिलकर अमेरिका को दिखाया है कि डर नाम की चीज होती क्या है, क्योंकि हाल ही में ही Russia और चाइना अपने न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को लेकर अलास्का के काफी ज्यादा पास में गए थे। चाइना और Russia अपने न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को कनाडा के स्पेशल इकोनॉमिक जोन के काफी ज्यादा नजदीक ले गए थे। यहां पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन का मतलब यह होता है कि समुद्र से दो सौ नॉटिकल माइल दूर तक की जो जमीन होती है उस पर पूरी तरीके से उस देश का हक होता है जिसकी सीमाओं के नजदीक आप जा रहे हो। और जैसे ही अमेरिका और कनाडा को यह पता चला कि चाइना और Russia अपने न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को कनाडा के स्पेशल इकोनॉमिक जोन के काफी ज्यादा पास लेकर आ चुके हैं, उसके तुरंत बाद ही कनाडा और अमेरिका ने अपने फाइटर जेट को रवाना किया, जिसके बाद Russia और चाइना के न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर वापस हो गए। और अगर चाइना और Russia के न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर वापस नहीं होते तो अलास्का के पास में हमको छोटा बड़ा कॉन्फ्लिक्ट जरूर देखने को मिलता। Russia और चाइना की इस हरकत के दौरान ये चीज देखने को मिली है कि जिस समय Russia और चाइना अपने न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को लेकर अलास्का के पास जा रहे थे, उस समय Russia के न्यूक्लियर स्ट्रेटेजिक बॉम्बर को चाइना के फाइटर जेट प्रोटेक्ट कर रहे थे और चाइना के बॉम्बर को Russia के सुखोई फाइटर जेट प्रोटेक्ट कर रहे थे।
ऐसा कर कर Russia और चाइना ने आज अमेरिका को दिखाया है कि डर नाम की चीज होती क्या है। इस हरकत से Russia और चाइना ने अमेरिका को यह भी संदेश दिया है कि आगे चलकर अगर अमेरिका का कॉन्फ्लिक्ट चाइना के साथ होता है तो उस कंडीशन में Russia और चाइना मिलकर अमेरिका का मुकाबला करेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि HAL ने एक सौ छप्पन Prachand attack helicopter के मटेरियल को पहले से ही खरीदने का फैसला सही लिया, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.